अब देखिए बच्चों, question number 190 ये भी अच्छा question है सबसे पहला नबर क्या है कि ये oxygen जो है ये क्या करेगा इस sulfur पर attack मारेगा ठीक है sulfur पर attack आपको याद होगा tosylate तो tosylate में जिस परकार से attack होता है कुछ वहीसा ही है बस यहाँ पर tolwin दिया होता है यहाँ पर tolwin ना देकर दिया हुआ है बेंजिन दिया हो ठीक है तो ये oxygen जो है सबसे पहला नबर इस पर attack करेगा क्यों करेगा अभी मैं बताऊंगा उसका विकारा तो ये इस पर attack करेगा ये O- बनेगा दोबारा attack होगा double bond का strength हो यहाँ से chlorine चला जाएगा तो बच्चों आप देखिए CH3 CH2 का health तरह इस बोले तो तीन बार है और उसके बाद यहाँ से S पहले oxygen oxygen से S double bond O ठीक है और फिर ये CH3 अब सबाल उता है क्यों attack किया देखिए आप जानते हो कि ये जो O-H ये O-H एक अच्छा living group नहीं है ठीक है तो alcohol के case में क्या होता है कि हर हमेशा O-H को एक अच्छा living group बनाने के लिए कोई न कोई जुगार दिया हो रहता है समझगे बात को तो इसी दिए ये oxygen oxygen का जो nucleophile था इसने sulfur बेटेक किया और चुकि क्लोरीन यहाँ पर एक अच्छा living group है तो ये chlorine यहाँ से लिव किया ठीक है अब जो chlorine लिव किया न वही chlorine एक हमें पता है कि ये एक strong nucleophile है ठीक है तो ये strong nucleophile के जैसा जो है यहाँ पर इस वाले carbon पर अटेक करेगा और ये लिव कर रहे है अब देखिए ये भी एक अच्छा living group है सवाल उड़ता है कैसे तो जब आप इसको लीव कराके इसका एनायन बनाएंगे तो देखिए यहाँ पर आपको तीन एक्कोलारस मिलने वाले है और एनायन जितना ज़्यादा इस्टेवल होगा आप सोचिए बॉन्ड टूटने के बाद इसकी स्टेविलिटी बढ़ रही है तो यदि बॉन्ड टूटने के बाद इसकी स्टेविलिटी बढ़ रही है तो ये तो अच्छा living group हुआ करने का मनलों ये तो इसी जुगार में ही लगा रहेगा कि कैसे भी करके bond तूट जाए यहां से समझ के बाद तो finally यहां से देखिए आप CH3 CH2 का होट twice लिख लिजिए उसके बाद एक बार CH2 लिख लिजिए और फिर उसके बाद वहां पर CN फिर देखिए यहां पर दिया हुआ है CN14 दिया हुआ CN- के-CN है आयनिक बाद 14 वाला है 14 क्यों लिख आए यहां पर वीदे की कार्बन है यहां भी कार्बन है बेसिकली दोनों कार्बन को यह डिफरेंशियेट करना चाहा है अलग अलग करना चाहा है ठीक है तो यह CN- भी देखिए एक स्ट्रॉंग नुकलोफाईल है तो ये भी क्या करेगा SN2 एटाइक ही करेगा इस वाले पर ठीक है और यहां से क्लोरिल लिव करेगा तो फाइनली अगर आप देखिए तो CH2 का हॉल्ट वाइस फिर उसके बाद CH2 और फिर उसके बाद देखिए यहां पर CN हो जाएगा ψ फोर्टीन वाला है ठीक है लास्ट स्टेप में यहां पर हाईड्रोलैसेस किये होगा तो आप जानते हो कि HD-headed medium में जब CN का हाईड्रोलैसेस होता है तो यह COH में बदल जाता है और COH में जब यह बदलेगा है न सी ना COH में बदलेगा तो यहाँ पर जो carbon है वो 14 वाला ही रहा जाएगा यही सबसे important बात है इस question का समझगे बात को तो यहाँ पर देखें CH3 और CH2 तो 3 बार आएगा ही और उसको बाद COH है ने और COH भी 14 वाला तो देखिए ऐसा हमें option number B में देखना है हाँ हम बात करेंगे question number 120 में 120 में देखिए यहाँ पर दिया हुआ है कता है choose the best synthesis of phenyl normal propyl ठीक है तो phenyl बनाना है और इसके साथ जो है आपको normal propyl कुछ इस तरह का combination किस में बन जाएगा यह और ether भी है तो आपको बीच में इस तरह से लगाना है ठीक है बच्चों तो आप सवाल उड़ता है किस से सुबात करते हैं पहले से पहले वाले हम देखिए sodium metal है sodium metal आप जानते हो कि अगर कोई hydrogen किसी more electron negative item से जुरा हुआ होता है तो यह metal जो है यह क्या करता है है यहाँ पर इस oxygen के साथ एक ionic bond बनाता है और यहाँ से hydrogen gas को यह liberate करता है तो कुल मिलाकर यह जो है एक phenoxide ion बना देगा बोले तो हम बोल सकते हैं कि pH O- बना दिया है ठीक है फिर उसके बाद दूसरा जो है यहाँ पर दिया हुआ है क्या CH3, CH2, CH2 और उसके बाद यहाँ पर ब्रोमीन है वन डिग्री कालकाइल एलाइड है ठीक है तो वन डिग्री कालकाइल एलाइड है और यह ओ माइनस क्या है एक स्ट्रॉंग नुकलोफाइल है फिनॉक्साइड आयन ऑक्सिजन पर निगेटिव चार्ज यह एक स्ट्रॉंग नुकलोफाइल है और इस ट्रॉंग नुकलोफाइल क्या करता है यह जो है SN2 रियक्शन करता है तो यह आँ पर अटेक करेगा और ब्रोमीन को यहाँ सनीव करा देगा तो करने का मड़ा है कि यह जो अप्शन नमबर A है इसका यह बेस्ट मैथड है आपको यह प्रोड़क् पर कोई दिक्कत नहीं है यह सोडियम मेटल क्या करेगा यहां पर अनायन बना देगा बनाएगा लेकिन दिक्कत है इस ब्रोमीन के साथ ठीक है कैसे ब्रोमीन देखिए इस बेंजीन रिंग से जुरा हुआ है तो आपको पता है इसके बीच में रेजोनेंस भी होगा और रे S-N-2 reaction होने के लिए living group का अच्छा होना बहुत ज़रूरी है ठीक है तो काने का हम लोग यह भी गरवर में थाग है यह भी अच्छा में थाग नहीं समझ महीं बात अच्छा फिर देखिए यहां पर option number C में option number C में देखिए यहां पर sodium metal लिया हुआ है तो sodium metal का तो यहां पर use ही नहीं हो पाएगा क्यों क्योंकि यह तो ether है इther तो reaction ही नहीं करता है और D में तो देखिए पहले से ही फालतो बात किया हुआ है यह sodium metal यहां से क्या करेगा hydrogen को निकालके anion बनाएगा और फिर उसके बाद यह HBR से फिर यहीं लेगा तो यही product बन जाएगा तो यही गरबर बन तो इन चारों में से option number A ही इसका correct answer है